हाय फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में इस synchronous motor को ओपन करेंगे और इसके अंदर के हर एक पार्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली में ये वर्क कैसे करता है और इसका अंदर का कंस्ट्रक्शन कैसा है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके ऊपर क्या क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन चाइना, इसका मतलब इसे चाइना में बनाया गया है। और यहाँ पे इसका आरपीएम है और कितना वोल्ट पर ये ऑपरेट होगा, फोर आरपीएम है, यानी कि एक मिनट में चार बार ये रोटेट करेगा और ये टू ट्वेंटी से टू फोर्टी वोल्ट पर ये ऑपरेट होगा। और सबसे और इस साइड में यहाँ पे लिखा हुआ है ये हर्ज फिफ्टी से सिक्सटी हर्ज पर ये काम करेगा, जो कि अपने घरों में सप्लाई आता है टू ट्वेंटी वोल्ट और फिफ्टी से सिक्सटी हर्ज के आसपास। और यहाँ पर शायद इसका मॉडल नंबर या फिर कुछ और लिखा हुआ है, इसे जानने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए सबसे इसे हम जल्दी से ओपन कर लेते हैं और इसके अंदर के कंस्ट्रक्शन को जानने की कोशिश करें। हमारा जो synchronous motor है वो टोटली ओपन हो चुका है। इसके ऊपर वाले ढक्कन को हम निकाल दिए हैं और ऊपर वाला ढक्कन में शाफ्ट लगा हुआ है और शाफ्ट के नीचे एक गियर लगा हुआ है और इस ढक्कन के ऊपर चार पांच होल है जिसमें नीचे वाला रॉड फिक्स होता है। यहाँ पर जो शाफ्ट है वो आसानी से यहाँ पे रोटेट करता है। इसे इस तरीका से बनाया गया है ताकि इसमें स्मूथली रोटेट करे और और ग्रीस भी इसमें लगाया गया है ताकि ये स्मूथली रोटेट करे, फ्रिक्शन कम हो। जितना ज़्यादा कम फ्रिक्शन होगा उतना ही ज़्यादा ये स्मूथली रोटेट करेगा और आपको motor को, motor के लाइफ को भी इंक्रीज करेगा। और अब आप motor के अंदर देखो, यहाँ पर टोटल चार गियर लगा हुआ है और गियर इस तरीका से लगाया गया है कि यदि आप कोई भी एक गियर को रोटेट करोगे तो चारों गियर रोटेट होगा। और इसके ऊपर यदि ये ढक्कन लगा हुआ रहेगा तो उसका जो गियर लगा हुआ है ऊपर वाला शाफ्ट का गियर वो भी रोटेट करेगा। और हम सारे गियर को निकाल देते हैं और फिर से जब हम गियर लगाएंगे तो इसी तरीका से लगाना है जिस तरीका से अभी लगा हुआ है। यदि आप उल्टा लगा दोगे तो ये काम नहीं करेगा। और गियर को निकालने के बाद इस जगह पर साफ जगह पर रखना है ताकि इसमें धूल नहीं लगे। यदि इसमें धूल मिट्टी लग जाएगा तो इसमें फ्रिक्शन बढ़ जाएगा और ये आसानी से नहीं रोटेट करेगा, इसका लाइफ भी डिक्रीज हो सकता है। और यहाँ पे भी देख सकते हो गियर लगा हुआ है और इसके नीचे इसके नीचे शायद कॉयल लगा हुआ है और कॉयल से ही ये दो वायर बाहर निकला हुआ है सोल्डिंग करके। इसे भी हम निकाल देते हैं और देखते हैं इसके अंदर जो कॉयल लगा हुआ है वो कितना पतला लगा है और इसके ठीक सेंटर में एक मैग्नेट होगा। चलिए उसे भी हम निकालने की कोशिश करते हैं। इस synchronous motor को हम पहली बार ओपन कर रहे हैं, इसलिए हमें सावधानी से ओपन करना होगा। यदि आप भी कोई भी नए नए चीज़ को ओपन करते हो तो उसे सावधानी से ओपन करना, नहीं तो वो कहीं से भी टूट सकता है। तो चलिए इसे हम धीरे से निकालने की कोशिश करते हैं कि इसके अंदर का जो मैग्नेट है वो कहाँ पे है और किस तरीक़ा से इसमें लगाया हुआ है। यहाँ पे आप देखो एक स्प्रिंग लगा हुआ है छोटा सा, उसे भी हम निकाल देते हैं और फिर इसके सेंटर वाले पार्ट को निकालते हैं। देखिए सेंटर वाले पार्ट को झींकने पे ये आसानी से बाहर निकल गया। और इसके पीछे आप देख सकते हो यहाँ पे जो रॉड लगा हुआ है इसके सेंटर में, उसमें एक मैग्नेट फिक्स है। ये देखो ये यहाँ पे एक मैग्नेट फिक्स है और इसके मैग्नेट के ऊपर भी एक गियर लगा हुआ है।
तो चलिए इसे हम साइड कर देते हैं और यहाँ पर जो मैग्नेट लगा हुआ है उसका हम मैग्नेटिक पावर देखते हैं ये कितना है। इसमें जो मैग्नेटिक पावर है वो ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है। उसके बावजूद ये इतना ज़्यादा वोल्टेज जनरेट करता है। इसका जो मैग्नेटिक पावर है वो कुछ खास नहीं है, बहुत ही कम है। अब हम इसके कॉयल को देखते हैं, इसमें कौन सा कॉयल है, कितना पतला वायर लगा हुआ है। ये सारा इसमें कॉयल लगा हुआ है। कॉयल यानी कि पतले वायर को, पतला कॉपर वायर को पेंट करके इंसु-, इंसुलेटेड करके इसमें रोटेट किया हुआ रहता है। चलिए वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसे हम आसानी से इसमें लगा देंगे। और इसमें जो वायर लगा हुआ रहता है वो बहुत ही पतला वायर लगा हुआ रहता है। वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि कितना ज़्यादा पतला वायर है। और इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ वायर रहता है वो तो मुझे नहीं मालूम है, लेकिन बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स इसमें लगाया हुआ है, इसीलिए ये इतना ज़्यादा वोल्टेज जनरेट करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये, ये पूरा पूरा भरा हुआ भी नहीं है। इसका ये जो इस, इसका जो कवर है जिसमें वायर को लपेट लपेटा हुआ है वो पूरा कंप्लीट भरा हुआ नहीं है, उसके बावजूद भी ये इतना ज़्यादा वोल्टेज जनरेट करता है। अब मैं इसमें जो वायर लगा हुआ है उसे एक सिंगल वायर को आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कितना ज़्यादा पतला वायर है ये। शायद आपको दिख रहा होगा, ये आप देखो, ये बहुत ही ज़्यादा पतला वायर है। मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। इसमें जो दो वायर लगा हुआ है दोनों एंड पे, पहला वायर से शुरू हुआ है और रोटेट करते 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 यहाँ पे ये लास्ट एंड पॉइंट पे दूसरा वायर को सोल्डिंग करके बाहर निकाला गया है। इसमें बहुत ही ज़्यादा पतला वायर निकाला है और इसका जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो मुझे नहीं मालूम है, वो बहुत ही ज़्यादा होगा, इसीलिए ये इसमें जो वोल्टेज जनरेट होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। और इसमें जो वायर लगा हुआ है वो बहुत ही पतला वायर लगा हुआ है। यदि इसमें मोटा वायर लगा हुआ रहता, इसमें एम्पियर जो जनरेट होता वो भी बहुत बहुत ज़्यादा होता। उसके बाद आप इसे आसानी से इसमें बल्ब जला सकते थे, लेकिन जब इसमें आप मोटा वायर लगाओगे तो इसका साइज बहुत ही बड़ा हो जाएगा। और चलिए आप मैं ये बताने की कोशिश करता हूँ ये एक्चुअली में वोल्टेज कैसे जनरेट करता है। ये बात आप सभी को मालूम मालूम ही होगा। किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में किसी भी कंडक्टर को यदि रख देते हैं चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में तो उसमें वोल्टेज जनरेट होता है। ठीक उसी तरह इसकी, इसके चारों तरफ कॉयल लगा हुआ है, यानी कि जिसे आप कंडक्टर कह सकते हो। और इसके सेंटर में जब आप मैग्नेट, मैग्नेट को रोटेट करते हो तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है और इसी के कारण इसमें वोल्टेज जनरेट होता है। और इसमें बहुत सारा नंबर ऑफ टर्न्स वायर लगा हुआ है, इसलिए इतना ज़्यादा ये वोल्टेज जनरेट करता है। लेकिन इसका जो वायर है वो बहुत ही ज़्यादा पतला है, इसलिए एम्पियर वो बहुत ही कम एम्पियर जनरेट करता है, जिससे आप इसे यूज नहीं कर पाते हो। और इसे इसलिए बनाया गया कि ये बहुत ही धीरे धीरे स्पीड में ये रोटेट करे, इसीलिए इस motor को बनाया गया है। और इसमें जो चार पांच गियर लगा हुआ है, और गियर लगाने के कारण इसका जो स्पीड है वो और भी बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, इसीलिए इसमें गियर लगा हुआ है। यदि आपको इस synchronous motor के बारे में और भी कुछ नॉलेज चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा, या फिर आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हो, उसका भी मैं जवाब दूंगा। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना और, और मुझे सपोर्ट करना। और ऐसी टेक्निकल वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।